हेलो गाइज गाइज आज की जो वीडियो है वो master of arts political science के ऊपर है, Delhi University पे बेस्ड है ये, ठीक है। तो बीए के बाद हम पॉलिटिकल साइंस में कैसे करियर बना सकते हैं या फिर मतलब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है Delhi University में और टोटल सीट्स कितनी है, फीस स्ट्रक्चर क्या है, ये सब मैं इस वीडियो में बात करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो जो ma political science जो है वो इन मेरिट और एंट्रेंस दोनों होती है, ठीक है, both merit and entrance based है, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पे आता हूँ नीचे, ठीक है। तो यहाँ पे जो नॉर्थ कैंपस के लिए सीट्स हैं वो कितनी है टोटल, मेरिट में जो है नॉर्थ कैंपस में टोटल 202 सीट हैं, एंट्रेंस के लिए जो सीट्स हैं वो भी 202 ही हैं, ठीक है। और मेरिट के लिए साउथ कैंपस 112 और एंट्रेंस के लिए 100, यहाँ पे मेरिट में इतनी 202 है। बाकी मैं आगे की बात करूँ, अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए पिचासी सीट्स हैं मेरिट, पिचासी सीट्स हैं एंट्रेंस, ठीक है। और 42 सीटें हैं साउथ कैंपस में हैं, 42 साउथ कैंपस में मेरिट एंट्रेंस। तो सबसे पहले मैं बता दूं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का क्राइटेरिया है मेरिट और एंट्रेंस, ठीक है। मेरिट में क्या फ़ायदा है और एंट्रेंस के लिए कौन बच्चे एलिजिबल है अभी मैं बता रहा हूँ आराम से, ठीक है। तो आप पढ़ सकते हो, यहाँ पे मैंने S C, S T, O B C, E W S पाँचों कैटेगरी के बता रखे हैं, ठीक है इसमें। बाकी मैं नीचे आ जाता हूँ एक बार, ठीक है, ये मैंने स्क्रॉल कर लिया। बाकी मैं स्क्रॉल करके यहाँ पे देखो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है एंट्रेंस का मैं बता रहा हूँ। तो देखो all the candidate with B A honours, B A programme, B A pass, यानी आप पे जो बी ए की डिग्री है वो किसी भी यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से होनी चाहिए या फिर आप किसी भी अदर यूनिवर्सिटी से हो। देखो यहाँ पे अदर भी लिखा हुआ है, recognised as equivalent of university of Delhi, ठीक है। तो आप किसी भी बोर्ड मतलब किसी भी यूनिवर्सिटी से पास आउट होने चाहिए, बीए की डिग्री आप पे होनी चाहिए जब भी आप एंट्रेंस के लिए अप्लाई कर सकते हो बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के लिए। और मार्क्स की रिक्वायरमेंट कितनी है, देखो fifty percent marks in last qualifying examination और इक्विवेलेंट ग्रेड, इक्विवेलेंट ग्रेड है, ठीक है। तो 50% आपके लास्ट क्वालिफाइंग एग्जाम चाहिए, यानी 50% आपके चाहिए जब ही आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो आपकी कोई भी डिग्री होनी चाहिए, बीए ऑनर्स की हो, बीए पास की हो, बीए प्रोग्राम, ऑफिशियली एक तरीके से मतलब बीए की डिग्री होनी चाहिए, चाहे आपकी डीयू से हो, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी हो, बीएचयू, जामिया या जेएनयू या फिर किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी या कोई भी स्टेट यूनिवर्सिटी से पास आउट हो, तो आप डेफिनेटली एंट्रेंस के लिए अप्लाई कर सकते हो। रिक्वायरमेंट लेकिन सबसे 50% मार्क्स आपके होने चाहिए। और दूसरा all other graduate science, commerce, engineering etcetera. तो यहाँ पे तो मैंने ऊपर बीए वालों की बात करती, अब मान लो आप साइंस से हो या इंजीनियरिंग से हो या कॉमर्स से हो, from the university of Delhi या अदर किसी, तो यहाँ पे अगर देखो साइंस स्टूडेंट हो, कॉमर्स हो, बीएससी से आपने पास आउट करा है, बीएससी कर रहे हो, ठीक है, आपने डीयू से बीएससी करा हो, या किसी अदर इंस्टीट्यूट से, ओ सॉरी अदर यूनिवर्सिटी से बीएससी कराओ, तो भी आप एंट्रेंस के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन साइंस, कॉमर्स और इंजीनियरिंग वालों के लिए जो क्राइटेरिया है वो है sixty percent in the last qualifying examination on equivalent grade, ठीक है। तो यानी फिफ्टी परसेंट जो है वो बीए पास वालों के लिए, बीए की डिग्री जिनके पास है, चाहे वो डीयू से हो या नॉन डीयू से हो, उनके लिए फिफ्टी परसेंट है। सिक्सटी परसेंट साइंस, कॉमर्स और इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाले बच्चों के लिए है, अगर वो आर्ट साइड में यानी बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस में आना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये तो पूरी एंट्रेंस की बात थी। अब लेकिन मेरिट किन के लिए, तो मेरिट के लिए मैं बता दूं, जो merit BA honours in political science from university of Delhi. अब मान लो मैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली यानी मैं डीयू से पॉलिटिकल साइंस करी है, BA honours political science, not कि बीए की डिग्री हो आप पे, नहीं, बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस अगर मैंने करी है तो मैं मेरिट के लिए अप्लाई कर सकता हूँ। लेकिन जो है sixty percent and above equivalent grade, यानी आप सिक्सटी परसेंट आपकी मिनिमम होनी चाहिए, बाकी कट ऑफ निकलती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिक्सटी परसेंट पर आपका एडमिशन हो जाएगा, नहीं, ये तो एक मिनिमम परसेंटेज है कि आपकी इतनी होनी चाहिए, उसके बाद कट ऑफ आती है, ठीक है। एंट्रेंस और मेरिट दोनों की आती है, मैंने कट ऑफ भी बता रखी है किसकी कितनी कट ऑफ जाती है, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंट्रेंस तो देखो सभी अप्लाई कर सकते हैं, एंट्रेंस में किसी को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। दिक्कत होती है डीएम करना। और अगर मेरिट में तो क्लियरली मेंशन है बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस की अगर डिग्री है वो भी डीयू से पास आउट हो तभी आप अप्लाई कर सकते हो मेरिट के लिए भी, ठीक है। अब बाकी मैं यहाँ पे मोड ऑफ एग्जामिनेशन बता दूँ तो mode of examination computer based test होगा, ठीक है। ड्यूरेशन जो है वो टू आवर होती है। ये देखो ये किस में बता रखा है, ये सब डीयू की उस पर क्या नाम है बुलेटिन पे, ठीक है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, देखो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होते हैं वो सौ या पचास होंगे, ठीक है। और नेगेटिव मार्किंग सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो क्वेश्चन जो है फॉर ईच करेक्ट रिस्पॉन्स, ठीक है, चार नंबर मिलेंगे आपको एक आंसर देने पे, ठीक है। अब one negative marking in incorrect, यानी आपके एक अगर आपने चार क्वेश्चन सही करें, सॉरी मतलब यहाँ पे एक नंबर आपका कट जाएगा, ठीक है, आपका एक नंबर कट जाएगा, तो एक नंबर की यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं मीडियम ऑफ पेपर बता दूँ तो यहाँ पे English only, medium of paper English लिखा हुआ है, लैंग्वेज कोर्स में भी हैव एक्सेप्शन, ठीक है। मान लो अगर आपकी हिंदी तो भाई इंग्लिश में नहीं दे सकते ना, हिंदी लैंग्वेज या उर्दू लैंग्वेज या कोई भी लैंग्वेज, तो लैंग्वेज का तो अपना डिपेंड करता है। लेकिन पॉलिटिकल साइंस के लिए मैं एक एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे इन्होंने बोल रखा है इंग्लिश में पेपर होगा, लेकिन पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में आता है, ठीक है। ये मैंने अपने लास्ट ईयर अपने सीनियर से भी बात करी है और क्या नाम है मैंने टीचर से भी बात करी है, ठीक है, और ड्यू के एडमिनिस्ट्रेशन से भी बात करी है, तब जाके मैं चीज़ बता रहा हूँ कि पेपर दोनों मीडियम में आता है, बोथ ऑफ लैंग्वेज, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा, तो डरने की बात नहीं है, ठीक है। तो दोनों लैंग्वेज में आता है, यहाँ पे खाली लिख रखा है इंग्लिश का कि इंग्लिश में आता है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। और हाँ, नेगेटिव मार्किंग एक होती है, ठीक है, नेगेटिव ना मार्किंग है, ठीक है। बाकी मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ पे देखो M A M A political science first cut off minimum minimum, देखो मैं फर्स्ट कट ऑफ की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। इंट्रेंस में फर्स्ट कट ऑफ कितनी थी, ठीक है। तो देखो इंट्रेंस में 400 नंबर का पेपर होता है, ठीक है, 400 नंबर का पेपर होता है, ठीक है, 400 नंबर, सॉरी थोड़ा गड़बड़ हो गया, ठीक है, 400 नंबर का पेपर होता है अनरिजर्व के लिए। देखो जो 400 में से 270 नंबर लाए थे ना, उनका भी हो गया, ठीक है। ये मैंने कट ऑफ देखी थी, मतलब आप जब देखोगे ना तो फर्स्ट कट ऑफ जब आप निकालोगे तो 270 वाली लड़की का भी एडमिशन हो रखा था, और जिसने 400 में से 190 अचीव करे थे तो उसका भी एडमिशन हो रखा था, ठीक है। ये 270 आप समझ सकते हो, 270 एक अच्छे कॉलेज में हुआ था, 270 जो लाई थी, लाइक हिंदू कॉलेज हो गया, लाइक हिंदू कॉलेज बहुत अच्छा है, रामजस हो गया, ठीक है, और क्या नाम है, खालसा कॉलेज हो गया, है ना, बहुत से कॉलेज होते हैं, अच्छे कॉलेज में आया 270 वाले का। और 190 में मान लो कुछ कॉलेज में, देखो नाम नहीं लूँगा क्योंकि वो डीमोटिवेट ना हो जाए, तो आप समझ सकते हो जो डीयू में पढ़ते हैं उन्हें तो पता ही होगा। तो 190 उन बच्चों का भी एडमिशन हुआ है, ठीक है। ये फर्स्ट कट ऑफ की बात कर रहा हूँ ना, तो इसकी जो 3 कट ऑफ आई थी लास्ट ईयर, ठीक है, थर्ड कट ऑफ के बाद ये बंद हो गया था। तो फर्स्ट कट ऑफ में तो ये 270 वाली लड़की का भी एडमिशन हो रखा था या लड़के का, और 190 का भी एडमिशन हो रखा था, ठीक है। ओबीसी के लिए देखो 250, कम से कम आपको 250 चाहिए, अगर आपको बहुत अच्छा कॉलेज चाहिए, फर्स्ट कट ऑफ में बहुत अच्छा कॉलेज चाहिए तो 250, ये मैं बता रहा हूँ, ठीक है। और 160 में किन के लिए बता रहा हूँ, उनके लिए जो क्या नाम है, हाँ ठीक ठाक कॉलेज मिल जाए, ठीक है। देखो डीयू में जब आप एडमिशन लेते हो ना, डीयू में लगभग 78 कॉलेज हैं, ठीक है, 78 कॉलेजेस हैं या इससे भी ज़्यादा हो सकते हैं, आई थिंक 86 है शायद, ठीक है। जो भी हो, अस्सी कॉलेज मान के चलो, तो 80 कॉलेज में यार कम से कम आप खुद देखो 80 में से सारे कॉलेज तो अच्छे होंगे नहीं डीयू के, ठीक है। जो बहुत अच्छा कॉलेज है लाइक किरोड़ीमल, लाइक हिंदू कॉलेज, तो उसका एडमिशन 250 पे हो जाएगा, ठीक है। अब कुछ थोड़ा लो ग्रेड का कॉलेज है तो उसका 160 पे भी हो जाएगा, लाइक शिवाजी हो गया, ठीक है, या और भी कॉलेज हो गए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि शिवाजी बहुत बेकार कॉलेज है, अच्छा कॉलेज है, सारे कॉलेज अच्छे हैं डीयू के, ठीक है। और डिग्री पे आपका डीयू का नाम आता है, ठीक है। S C, S T, S C के लिए इतना है 240, एस टी के लिए एक 210 और 140 पे भी हो जाएगा, 120 पे भी हो जाएगा। ये मैं लास्ट ईयर की बता रहा हूँ, इस साल थोड़ा चेंज हो सकता है, ठीक है। तो ये मतलब मैंने थोड़ा 2-3% आगे करके बढ़ा रखा है, ठीक है। ऐसा नहीं है आप जाके कट ऑफ देखोगे तो कहोगे 270 पे थोड़ी ना हुआ है, ठीक है, 265 पे हुआ है एडमिशन, तो मैंने थोड़ा 5-10 नंबर आगे पीछे कर रखे हैं, ठीक है। बाकी ये एंट्रेंस के लिए मैं बता रहा हूँ, अगर आपने 400 में से 270 अचीव करने पड़ेंगे जब ये आपका डीयू में बहुत अच्छे कॉलेज में फर्स्ट कट ऑफ में एडमिशन होगा। थोड़ा लो ग्रेड का चाहिए तो 190 पे भी हो जाएगा, ठीक है। और मेरिट के लिए क्या है, देखो मेरिट के लिए मैं डायरेक्टली एक चीज़ बता दूँ, मेरिट बेस्ड जो होता है टोटल, वो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली वाले जो डीयू से पास आउट स्टूडेंट हैं वही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो जो डीयू से पास आउट हैं बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस, BA honours political science, वही अप्लाई कर सकते हैं मेरिट के लिए, ठीक है। बाकी कितना गया इनका, तो देखो फर्स्ट कट ऑफ में अनरिजर्व कैटेगरी के लिए सबसे अच्छा कॉलेज 85% पे अलॉट हो गया है, है ना। एक, एक लड़का, शायद लड़की का नंबर था वो, और 70% पे भी एक लड़-, लड़का या लड़की को मिल गया है, ठीक है। तो 70% पे भी फर्स्ट कट ऑफ में थोड़ा लो ग्रेड का कॉलेज। तो ये देखो कॉलेज पे भी डिपेंड करता है। ड्यू के बहुत से कॉलेज हैं जो बहुत अच्छा कॉलेज चाहिए, रामजस चाहिए तो हिंदू चाहिए, तो उनके लिए थोड़ा कट ऑफ हाई लगेगा, ठीक है। अब ओबीसी के लिए 75% पे एक अच्छा कॉलेज अलॉट हुआ है, उसे मैंने खुद देखा है, ठीक है। सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट पे भी अच्छा मिल जाएगा आपको, मतलब लो ग्रेड का थोड़ा, ठीक है। और एससी में 73%, 67% अगर आपको चाहिए, ठीक है। ई ई डब्ल्यू एस का मैं बात करूँ तो ई डब्ल्यू एस के लिए 72% कम से कम चाहिए, ठीक है। तो आपका एडमिशन हो जाएगा 62। अब बाकी ऐसा नहीं है, आप सोच सकते हो मैंने एक नॉर्मल मतलब जनरल कैटेगरी की बात करूँ, एक नॉर्मल, तो उसका एडमिशन जो है ना भाई 65, ठीक है। ये जो 65 मैंने लिखा है ना, ये लास्ट ईयर है समझो, ठीक है। ये मैं लास्ट ईयर की बात कर रहा हूँ, 65%। अगर आपको एक अच्छा, ये तो फर्स्ट कट ऑफ की बात कर रहा हूँ कि 70% पे भी एक थोड़ा कॉलेज बच्चों का अलर्ट हो गया डीयू का, ठीक है। लेकिन 65% पे भी अलॉट हो सकता है। थर्ड कट ऑफ भी आई थी इसकी, ठीक है। मैंने और कट ऑफ नहीं लगाई है, फर्स्ट कट ऑफ की बात करी है मैंने यहाँ पे। वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है इस वजह से, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अलॉट हो जाएगा 65% पर भी, लेकिन यही है कि कॉलेज थोड़ा लो ग्रेड का मिलेगा आपको। अब बहुत अच्छा कॉलेज चाहिए तो लगभग लास्ट अगर आपको अगले साल देना है एंट्रेंस तो मेरे ख्याल से देखो 2023 के लिए कम से कम 87% चाहिए होंगे नंबर, ठीक है, क्योंकि डे बाय डे एंट्रेंस और मेरिट दोनों बढ़ रहा है, ठीक है। बाकी यहाँ पे ये मैंने बा-, बात कर दी है, ठीक है, आप देख लेना, मेरिट एंट्रेंस दोनों की बात हो गई। फ़ीस कितना है देखो, फ़ीस जो है आपकी 8,000 से लेके 20,000 पे आपको हो जाता है, ठीक है। 8,000 ये ड्यू में कॉलेज पे डिपेंड करता है, ठीक है, डिपेंड कैंपस, ठीक है। अब मान लो मैं खुद जानता हूँ जैसे हिंदू कॉलेज है तो हिंदू कॉलेज की फ़ीस क्यों ज़्यादा है, हिंदू कॉलेज का ग्राउंड बड़ा है एंड एडिशनल बहुत सी चीज़ें हैं हिंदू कॉलेज की, ठीक है, ग्राउंड का किराया और बिल्डिंग स्ट्रक्चर, ठीक है, बहुत सी चीज़ें होती हैं, उस हिसाब से पेमेंट ज़्यादा है वहाँ पे, ठीक है, फीस स्ट्रक्चर वहाँ का ज़्यादा है। अगर मैं थोड़ी औरबिंदो कॉलेज की बात करूँ तो औरबिंदो कॉलेज का जो कैंपस है वो बहुत छोटा है, ठीक है। तो वहाँ पे आप अगर बीए की और एमए की भी फ़ीस देखोगे ना तो बहुत ही कम, लगभग छः हज़ार रुपये में बीए की हो जाती है, ठीक है। एक बीए की डिग्री एक साल की जो फ़ीस है वहाँ छः से सात हज़ार रुपये है, ठीक है। तो इतनी कम है, ये डिपेंड करता है कैंपस पे, कैंपस कैसा है, कैफेटेरिया वगैरह, ग्राउंड वगैरह, स्ट्रक्चर कैसा है और बिल्डिंग स्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है, लाइब्रेरी सिस्टम कैसा है, तो ये को उस पर डिपेंड करता है कैंपस पे और कॉलेज पे, ठीक है। तो इस वजह से मैंने एक नॉर्मल बता दिया आपको, 8,000 से लेके 20,000 तक आपको हो जाएगा, ठीक है। बाकी एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो तैयारी करने वाले हैं कि देखो एंट्रेंस एग्ज़ाम खाली एक मेरिट वाला नहीं करता, दोनों ही बच्चे करते हैं, ठीक है। तो एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए मैं बात कर लूँ तो B A honours political science, ठीक है, B A honours political science का ही सिलेबस आता है। अब आपको सिलेबस कहाँ से डाउनलोड करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप सारे सेमेस्टर के सिलेबस डाउनलोड कर लेना, वहाँ से देखना कि हर सेमेस्टर में कैसे कैसे डिमांड करी गई है, ठीक है। बाकी आप है ना, क्या नाम है, एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए बी ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस का सिलेबस तो पढ़ना ही, तैयारी भी करना, गाइड भी लेना, लेकिन मैं कोई बुक रेफ़र नहीं करूँगा कि कोई बुक अच्छी हो। हाँ, एक बुक रेफ़र कर सकता हूँ जिसमें मतलब काफ़ी सिलेबस कवर है, वो है राजीव भार्गव, ठीक है। राजीव भार्गव की किताब बहुत अच्छी है, ठीक है। और दूसरे एक Laxmikant, Laxmikant one of the best book है, ठीक है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उसने कहीं ना कहीं सिलेबस कवर करा है बी ए ओ, बी ए का, ठीक है। मैं खुद personally B A honours political science का स्टूडेंट हूँ, ठीक है। तो लक्ष्मीकांत और राजीव भार्गव ये कहीं ना कहीं हर सेमेस्टर में काम करती हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसे आप पर्सनली पढ़ना ज़रूर, ठीक है। तो मैं यही दो बुक रेफ़र करूँगा, बाकी तो मैं नहीं रेफ़र कर सकता, बाकी आपको तैयारी करनी पड़ेगी, ठीक है।